हेलो फ्रेंट्स जेहिन और वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल फ्रेंट्स स्वागत आपका पी केम स्पेसिल क्लासस में आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले करेंट अफेर 2021 यानि भारत और विस्व में पहली बार हुआ है जो कि एक्जाम की द्रिष्टे से काफी इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है क्योंकि ऐसे कोस्टन जो हर बार हर एक्जाम में पूछे जाते हैं तो आने वाले सहायक बुर्ण टेक्निसिन के लिए या जो है वीडियो वर्दान स आसकते हैं ठीक है तो चलिए स्टाट करते हैं आज की वीडियो को और उसके आपको बता दें कि यहीं चैनल पर नहीं है तो जली से लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको रेगलर और आथंटिक अप्डेट्स मिलती रह तो जली स्टाट करते हैं आज की वीडियो को त्रेंट्स आज का पहला कोशन है आज का पहला कोशन है कि तीन राजधानियों वाला भारत का पहला राज कौन बना है यानि 2021 में तीन राजधानियों वाला भारत का पहला राज कौन बन गया है तो यहां आंध प्रदेश बन नेक्स्ट कोश्चन है कि अरब छेत्र में परमाड उर्जा उत्पादन करने वाला पहला देश कौन बना है तो अरब छेत्र में परमाड उर्जा उत्पादन करने वाला पहला देश जो है संयुक्त अरब अमीराद बन गया है यानि जिसको UAE कहा जाता है अगला कोशन है कि भारत की पहली महिला एंबूलेंस ड्राइबर कौन बनी है तो भारत की पहली महिला एंबूलेंस ड्राइबर यम बीरा लक्षी में बनी है अगला कोशन है कि भारत की पहली राज अस्तरी ए लोक अदालत की सुरुआत कब की गई यानि कहां की गई तो फ्रिंट्स यहां 36 गड़ में की गई है यानि भारत की पहली राज जस्तरी ई लोक अदालत की सुरुआत जो है रिसीब कर सकते हैं ठीक है डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा अगला कोशन है कि भारत के बाहर भारत के बाहर जो है पहला योग विस्विद्याले कहां बनाया गया तो भारत के बाहर जो है पहला योग विस्विद्याले जो है लास एंजलिस यानि सऩ्थाज अमेरिका में के बहरत का पहला कवक पार्क जो है कहां अस्थापित किया गया तो भारत का पहला कवक पार्क उत्रा خंड में अस्थापित किया गया नेक्स्ट कोशन है कि वीडियो के जरिये KYC स्विकार करने वाला पहला बैंक कौन बन गया है तो यह कोटक महिंद्रा बन गया है यानि कोटक महिंद्रा बैंक जो है वीडियो के जरिये KYC स्विकार करने वाला पहला बैंक बन गया है KYC का मेंस होता है कि know your customer होता है क्या होता है know your customer अगला question है जो कि most important है खेलों को उद्धोक का दर्जा देने वाला भारत का पहला राज्जी कौन बन गया है तो मिजोरम जो है खेलों को उद्धोक का दर्जा देने वाला भारत का पहला राज्जी बन गया है अगला कोशन है पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला पहला देश कौन बना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला पहला देश जो है लगजमबर्ग यूरोप बन गया है नेक्स्ट कोशन है कि कोविड-19 अगला कोशन है कि COVID-19 के कारण जो है करफ्यू लगाने वाला भारत का पहला राज पंजाब बना है नेक्स्ट कोशन है भारत का पहला COVID-19 अस्पताल खुला मतलब कहां पे खोला गया भारत का पहला COVID-19 हास्पिटल जो है मुंबई में खोला गया अगला कोशन है कि भारती सेना में पहली महिला जज कौन बनी तो भारती सेना में यानि इंडियन आर्मी में पहली महिला जज जो है जोती शर्मा बनी कौन बनी जोती शर्मा अगला कोशन है कि राफेल उडान यानि राफेल उडाने वाली पहली महिला पाइलेट कौन बनी राफेल उडाने वाली पहली महिला पाइलेट जो है सिवांगे सिंग बनी कौन बनी है सिवांगे सिंग अगला question है जो कि most important है अभी हाली में recently में एक paper हुआ था उसमें यही question पूछा था कि किरसी भूम को लीज पर देने की नीत जो है लागू करने वाला देश का पहला राज जिकाउन बन गया है तो यहाँ उत्राखंड बन गया है यानि किरसी भूम को पट्टे पर देने वाला ऐसा नीत लागू करने वाला ऐसा policy लागू करने वाला भारत का पहला राज जिकाउन बना है तो उत्राखंड बना है नेक्स्ट कोश्चन है कि अटलांटिक महासागर के उपर यानि अटलांटिक महासागर के उपर जो है उडान भरने वाली दुनिया की पहली महिला पाइलेट काउन बन गई है तो आरो ही पंडित बन गई है जो कि कहा से बिलांग करती है मुंबई से करती है next question है 6G उपग्रा लांच करने वाला पहला देश कौन सा है तो 6G उपग्रा लांच करने वाला पहला देश कौन बन गया है तो चीन बन गया है next question है कि भारत की पहली सोदेशी मसीन पिस्तॉल उसका नाम क्या है तो भारत की पहली सोदेसी मसीन पिस्तोल जो है अभी हाली में लांच की गई है कौण बन गई है A.S.M.I. बन गई है कौण सी A.S.M.I. नेक्स्ट कोशन है कि भारत का पहला कच्छुवा पुनर्वास केंद्र कहां अस्थापित किया गया तो भारत का पहला कच्छुवा पुनर्वास केंद्र जो है भागलपूर बिहार में अस्थापित किया गया है नेक्स्ट कोश्चन है कि देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल कहां पर शुरू की गई है यानि देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल की शुरूआ जो है भारत के किस सहर में की गई है तो दिल्ली में की गई है अगला कोश्चन है कि भारत का पहला ओटर पार्क जो है कहां पर अस्थापित किया गया है तो भारत का पहला ओटर पार्क गुरु ग्राम जो है हरियाना में अस्थापित किया गया है नेक्स्ट कोशन है कि फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले भारती ये कौन बन गए हैं तो फार्मूला टू रेस जीतने वाले भारती जो है जहान दारू वाला बन गए हैं कौन बन गए हैं जहान दारू वाला अगला कोशन है कि हर घर जल हर घर जल राज बनने वाला पहला राज इक कौन बन गया है तो हर घर जल राज बनने वाला पहला राज जो है गोवा बन गया है आपको बताने कि सहाइक बोरिंग टेकनिशन का जो पेपर होने वाला है तो आपको current affair जो है बहुत depth में नहीं जाना ठीक है इसी तरह one-line format में जो हम करवा रहे हैं ठीक है to the point करवा रहे है यह वीडियो को आप end तक देख लेते हैं और उसके PDF के साथ revise कर लेते हैं तो आपका यहां से एक single question गलत नहीं होगा ठीक है एकदम one-line format में पूछा जाएगा question आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है ऐसा नहीं कि आप आईए स्पीसेस का एक्जाम देने जा रहे हैं आपको लंबा चवड़ा paragraph देखे तब जाके question पूछेगा बिल्कुल नहीं एकदम online format में पूछा जाएगा इसलिए आप to the point पढ़ें ठीक है अगला question है कि नई रा अगर यह तो वीडियो के एक बार जरूर लाइक कर दें क्योंकि आपके लाइक करने से और कमेंट करने से हमें next वीडियो के लिए motivation मिलता है अगला question है कि प्लाज्मा बैंक का सुभारम जो है कहा किया गया तो प्लाज्मा बैंक का सुभारम जो है दिल्ली में किया गया अग अगला कोशन है, COVID-19 से मुप्थ होने वाला भारत का पहला राज जी कौन बन गया है। अगला कोशन है कि भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का सुभारम जो है किस राज में किया गया है तो भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का सुभारम जो है असम राज में किया गया है नेक्स्ट कोशन है कि दक्षिड भारत की पहली जो है किसान रेल कहां शुरू की गई दक्षिड भारत की पहली किसान रेल जो है अनंतपूर आन्ध प्रदेश में शुरू की गई प्रेंट साब को बता दिया कोशन जो है अभी रिस्टंटली में एक पेपर हुआ था उसमें ये भी कोशन आया हुआ था कि दच्छिड भारत की पहली किसान रिल कहां शुरू की गई तो अनन्तपुर में शुरू की गई most important इसको जरूर में और करनें आपको जरूर यह देखने को मिल जायेगा जबहा क्या ilgili पहला अपंग खी कि बहुआ कोशने के बहुत पहला ऑपंग और पार्क जो है में किस प्रहित निख्ष कोशन कि बैस यां खोणा घाब आखाधा क्यों सुरूर में खोणा चन्डी गढमे खोला गया नेक्स्ट कोशन है कि भारत का पहला जेंडर पार्क जो है किस राज्ज में खोला गया तो भारत का पहला जेंडर पार्क जो है किरल में खोला गया यदि आपसन में केरल ना दिया हो तो कोजी कोड जरूर आपको मिल जाएगा यानि भारत का पहला जेंडर पार्क कहां खोला गया केरल के कोजी कोड में नेक्स्ट है रिपब्लिक डे परेड में सामिल होने वाली पहली भारती महिला फाइटर पाइलेट कौन बनी है तो रिपब्लिक डे परेड में सामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पाइलेट जो है भावना कांत बनी है क्या बनी कौन पॉइंट आव व्यू से फ्रेंट्स या जो कोशन अब बताने जा रहे हैं जो सहाइक बोरिंग टेक्निशन के लिए काफी इंपॉर्टन है क्यों कि यह उत्तर प्रदेश का एक्जाम है और यहां पर उत्तर प्रदेश का सेलेक्टेट कोश्चन है तो देश का पहला चमरा प साप्त करने वाले पहले भारती जो है मनीश कुमार बन गये हैं अगला कोशन है कि भारत की पहली महिला उपराष्ट पती कौन बनी तो अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट पती जो है कमला हैरिस बनी अगला कोशन है कि भारत का पहला फायर पार्क कहां अस्थापित किया यात्री बस्चालग कौन बनी तो श्मू कस्मीर की पहली महिला यात्री बस्चालग पूजा यादो बनी कौन बनी है पूजा यादो अगला कोशन है कि भारत की सबसे युवा मेयर कौन बनी most important फिर जरूर इसको pen down करें काफी important है भारत की सबसे युवा मेयर बनी है कौन बनी है केरल की आर्या राजेंदरन बनी है यानि केरल की जो आर्या राजेंदरन है भारत की सबसे युवा मेयर बनी है अगला कोशन है कि भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क जो है किस राज में खोला गया तो भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क जो है उत्राखंड के हल्दवानी में खोला गया नेक्स्ट कोश्चन है कि देश का पहला टायर पार्क जो है किस राज में खोला गया देश का पहला टायर पार्क जो है पस्चिम मंगाल राज में खोला गया नेक्स्ट कोश्चन है कि बिहार का पहला ग्लास ब्रिज जो है किस सहर में बनाया गया तो बिहार का पहला glass bridge जो है वह राजगीर सहर में बनाया गया यानि बिहार का पहला glass bridge जो है राजगीर सहर में बनाया गया Next question है कि भारत का पहला mass garden जो है कहां पे अस्थापित किया गया तो भारत का पहला Mass Garden जो है उत्राखंड के नए निताल सहर में अस्थापित किया गया अगला कोशन है LIC का पहला Digital App कौन सा बना है तो LIC का पहला Digital App जो है कौन बना है त्या या अनाडा बना है कौन सा A, A, N, A, N, D, A यानि अनन्द इसको कह दें ठीक है यानि यलाईसी का पहला डिश्टल एप कौन बना है आनंद बना है आनंद नेक्स्ट कोशन है छोटे जानुरों के लिए पहला इको ब्रिज जो है किस राज में अस्थापित किया गया है तो छोटे जानुरों के लिए पहला इको ब्रिज जो है उत्रा खंड राज में अस्थ परनाटक के मैसूर में खोला गया नेक्स्ट कोश्चन है बिस्टो के सबसे कम उम्र के लेखक कौन बने हैं तो बिस्टो के सबसे कम उम्र के लेखक जो है अभजीता गुपता बने हैं कौन बने हैं अभजीता गुपता अगला कोश्चन है कि ISO सर्टिफिकट पाने वाला पहल अगला क्वेशन है निजुलेंड की पहली महिला मूल यानि निजुलेंड की पहली भारती मूल की मंत्री कौन बनी है तो निजुलेंड की पहली भारती मूल की मंत्री जो है प्रियंका राधा क्रिश्नन बनी है कौन बनी है प्रियंका राधा क्रिश्नन बनी है अगला चूट पाने वाला पहली कमपनी कौन बनी है तो भारत में 100% इंकम टेक्स चूट पाने वाली पहली कमपनी यह माईसी रेड उड बनी है कौन बनी है यह माईसी रेड उड बनी है अगला कोशन है एर कैरियर की प्रमुख एर कैरियर की प्रमुख जो है बनने वाली पहली महिल अगला कोशन है कि पहली रोपेक्स फेरी सेवा की सुरूआ जो है भारत के किस राज्य में शुरू की गई है तो या गुजरात सहर में शुरू की गई है अगला कोशन है कि सबसे कम उम्र का कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन बन गया है तो सबसे कम उम्र का जो है कंप्यूटर प्रोग्रामर जो है आरहम ओम तलसानिया बन गया है कौन बन गया है आरहम ओम तलसानिया बन गया है सबसे कम उम्र के computer programmer बन गए है अगला question है देश का पहला multi-model logistic park जो है किस राज़ में खोला गया है तो देश का पहला multi-model logistic park जो है असम के जोगी घोपा राज़ में खोला गया है ठीक है यानि असम राज़ में और जोगी घोपा शाहर में खोला गया है अगला question है राज इक्रिसी कानून को लागू करने वाला भारत का पहला राज पंजाब बन गया है next question है कि सब्सप्जियों के लिए निउन्तम समर्थन मूल तय करने वाला भारत का पहला राज पंजाब बन गया है अगला कोशन है कि लोग सिवा आयो की परिच्छा में ट्रांजेंडर को सामिल करने वाला पहला राज इकौण बना है असम बना है यानी युद्ध सिवा मेडल पाने वाली भारत की पहली महिला कौण बनी है तो युद्ध सेवा मेडल पाने वाली भारत की पहली महिला जो है मिन्टी अगरवाल बनी है कौन बनी है मिन्टी अगरवाल यानि मिन्टी अगरवाल जो है युद्ध सेवा मेडल पाने वाली भारत की पहली महिला बन गई है तो फ्रिंट्स यहा था 2021 में जितने भी भारत और विश्व में पहली बार हुआ था उसको हमने यहाँ पर कवर किया फ्रेंट्स आपको बता दें यहाँ से आपका एक नमबर 100% पूछा जाएगा इसलिए वीडियो को जरूर ध्यान से देख लिए होंगे हमें आसा है और उसके बाद आप एक से दो बार इस वीडियो को देख लेते हैं और उसके बाद पीडियेफ के साथ रिवाइज कर लेते हैं तो आपका यहाँ से एक नमबर फिक्स हो जाएगा और सहाइक बूरिंग टेक्निशनल एक काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है तो फ्रेंट्स आपको बता दें कि यदि वीडियो अच्छी लेगे तो एक बार वीडियो को जरूर लाइक कर दें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको रेगलर और आथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तो के लिए धन्यवाद